आज History का एक sample paper अपलोड किया जा रहा है। ये board पेपर है March 2019 का, जो कि न्यू सिलेबस के बेस पे आया था। कुछ करेक्शन है पेपर के अंदर, जो पेपर पैटर्न चेंज हुआ है, जो मार्क्स चेंज हुआ है, उसको डिस्कस किया जाएगा, बट questions वही है। और आपको reduced syllabus के अंदर दो chapters omit है History से, उसके questions आपको स्टडी नहीं करना है। और political science का भी लास्ट चैप्टर आपको omit है, तो वो questions को स्किप करके आप लोग ये पेपर प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये काफ़ी important model paper है आपके प्रैक्टिस के लिए। ऑलरेडी चैनल पर March 2020, जुलाई 2020 और एक सैम्पल reduced syllabus के बेस पे पेपर अपलोडेड है। स्टार्ट करते हैं हम लोग। ये पेपर 60 मार्क्स का है और अब जो करेक्शन हुआ है उसके हिसाब से पेपर जो है 40 मार्क्स का हो गया है, तो आपको 40 मार्क्स के हिसाब से इसको सॉल्व करना है। Question number 1 A M C Q, सब एम सी क्यू आप लोग इजीली प्रैक्टिस कर सकते हो। आप लोग स्क्रीनशॉट लेके इसको पेपर को सॉल्व कर सकते हो या video को पावर्स करके भी सॉल्व कर सकते हो। एम सी क्यू के अंदर आपको प्रॉपर आंसर चूज़ करके लिखना है। ओवरराइट अगर रहा तो उसको कंसिडर नहीं किया जाता है। Question number 1 B, identify the wrong pair in the following, correct it and rewrite it. Wrong pair को आइडेंटिफाई करके करेक्ट करके रीराइट लिखना है आपको। तो यहाँ पे चार क्वेश्चन दिए गए हैं। Okay, next question number 2 A, complete the following concept chart. तो कंसेप्ट चार्ट के क्वेश्चन जो टेक्सचुअल है वही आते हैं आपको। तो बेस्ट ऑप्शन यही है कि टेक्स्ट बुक के अंदर जो लिमिटेड जितने भी कंसेप्ट चार्ट है उसको आप लोग एक साथ में स्टडी कर लेंगे। ओके, जितने भी ऑब्जेक्टिव्स है फिलअप है तो सब फिलअप्स को एक साथ में स्टडी कर लो, सब आइडेंटिफाई द रॉन्ग पेयर को स्टडी कर लो, सब कंसेप्ट चार्ट को एक साथ में स्टडी कर लो। तो History और ज्योग्राफी के अंदर टेक्सचुअल क्वेश्चन ही आते हैं जो एक्सरसाइज में दिए होते हैं। साइंस की तरह बीच में से क्वेश्चन इसमें बहुत रेयरली पूछता है। तो पहला कंसेप्ट चार्ट है, सेकेंड भी कंसेप्ट चार्ट है। यहाँ पे आपको एनी टू करना है। तीन कंसेप्ट चार्ट दिए गए आपके स्क्रीन के ऊपर, इसमें से आपको एनी टू करना है। Next write short notes on, तो यहाँ पे तीन शॉर्ट नोट्स दिए गए हैं, उसमें से जो reduced syllabus के बेस पे omit है उसको स्किप करके आप बाकी क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हैं। important क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 है, explain the following statement with reasons any two. तो यहाँ पे आपको 5 दिए गए, उसमें से कोई दो स्टेटमेंट को आपको एक्सप्लेन करना है रीज़न के साथ में। सब टेक्सचुअल क्वेश्चन से आपको एक्सरसाइज से मिल जाएगी।
Next question number three B short question है, why is Voltaire said to be the founder of modern historiography. आपके स्टार्टिंग के लेसन में है ये क्वेश्चन, important क्वेश्चन है, आपको स्टडी करना चाहिए ये क्वेश्चन को। Second one, write about folk tradition of sculptural art, which features of cricket commentary, write which features of cricket commentary by Bal J Pandit can be mentioned. तो ये सब questions आपके टेक्सचुअली है और important questions है। हाँ, ये जो न्यू पैटर्न में एक क्वेश्चन ये है कि पैसेज दिया रहता है आपको और उसके बेस पे ये questions रहते हैं। टेक्स्ट बुक में एक पैसेज आपका जिसकी हेडिंग रेडियो है, तो उसी तरह यहाँ पर एक पैसेज दिया गया भारत एक खोज, तो उसके बेस पे जो क्वेश्चन है उसको आपको सॉल्व करना है। Question number fifth, write elaborate answer. Brief में आपको यहाँ पे आंसर लिखना है। एनी टू दिया गया, फोर फोर मार्क्स के दो ब्रीफ है, तो चार ब्रीफ में से एनी टू आपको सॉल्व करना है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ से आपका political science स्टार्ट हो जाता है। तो the essence of democracy is dash, dash is the main demand of farmers movement. तो ये जो फार्मर्स मूवमेंट पहले हुआ है उसके अकॉर्डिंगली आपको इसको लिखना है, ऑब्जेक्टिव के अंदर भी और ब्रीफ के अंदर भी। अभी जो फार्मर्स मूवमेंट चल रहा था उसके कोई भी पॉइंट्स आपके आंसर्स में नहीं आना चाहिए, वरना वो डिस्कार्ड हो जाएगा, उस पर मार्क्स आपको नहीं मिलेंगे। चार एमसीक्यू यहाँ पे। Next question number seven, state the whether the following statements are true और फॉल्स, गिव रीज़न। तो यहाँ पे आपको ट्रू रहा तब भी रीज़न देना है उसको। बच्चे बहुत बड़ी मिस्टेक यहाँ ये कर डालते हैं कि मार्क्स देखते नहीं है। हर क्वेश्चन टू मार्क्स का यहाँ पर है ट्रू और फॉल्स का, तो सिर्फ अगर ट्रू लिखोगे तो आपको वन मार्क्स ही मिलेगा। ट्रू लिखने के बाद भी आपको उसको वन और टू पॉइंट्स में एटलीस्ट इसको एक्सप्लेन करना है, तभी आपको कंप्लीट टू मार्क्स मिलेंगे यहाँ पर। तो तीन में से कोई दो करना है आपको। लास्ट पार्ट में आपके शॉर्ट नोट्स है यहाँ पे, regionalism, water revolution, right to information, सब important क्वेश्चन है। इसमें से कोई टू लिखना है आपको ये पेपर के अंदर, आप लोग सब प्रैक्टिस कर लेंगे। लास्ट क्वेश्चन एक्टिविटी है, कंप्लीट द फ्लो चार्ट। तो फ्लो चार्ट के अंदर जैसा हम लोगों ने History में डिस्कस किया, political science में जितने फ्लो चार्ट है उसको सब आप लोग अच्छे से याद कर लो। वही questions जो टेक्स्ट बुक के अंदर है वही आते हैं आपको। प्रोसेस ऑफ इलेक्शन आपके टेक्स्ट बुक के अंदर ये दिया गया है, उसको आपको स्टडी करना है और यहाँ पे सॉल्व करना है। नेक्स्ट यहाँ पे कौन से ईयर में कौन सी पार्टी एस्टैब्लिश हुई थी उसके अकॉर्डिंगली इसको पॉलिटिकल पार्टीज ऑफ इंडिया का चैप्टर है उसमें ये दिया हुआ है चार्ट। और चैलेंजेस इन डेमोक्रेसी यही चैप्टर का नाम भी है आपका, तो उसके बेस पे ये कंसेप्ट मैप सॉल्व करना है आपको।
तो नेक्स्ट जो है brief, answer the following question in brief. यहाँ पे फोर questions दिए गए, आपको कोई दो ब्रीफ इसको एक्सप्लेन करना है यहाँ पर, ये क्योंकि ये सिक्सटी मार्क्स का पेपर है तो questions इसके अंदर ज़्यादा है। फोर्टी मार्क्स के लिए आप लोग March 2020, जुलाई 2020 और Reduced Syllabus के बेस पे जो पेपर है उसको आप लोग रेफ़र करो। History ज्योग्राफी के बेस पे question bank भी अपलोड किया गया 2022 के लिए, आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे चैनल के अंदर। तो यहाँ पे चार में से कोई दो करना है आपको, ओके। तो इससे पहले चैनल पे मैथ्स वन, मैथ्स टू, साइंस वन और साइंस टू का board के पेपर्स अपलोड है। तीन तीन साल के board के पेपर अपलोड है, Reduced Syllabus के पेपर अपलोड है और question banks भी अपलोड है। तो ये सब आप लोग स्टडी करेंगे तो आपको सेवेंटी टू एटी परसेंट आप लोग कोई भी पेपर आप लोग अटेंड कर सकते हो।